सलाम अलेकल मेरा नाम मुहमनत तैमूर यूसफ है और मैं ये कोर्स Amazon Web Services या AWS Cloud Computing के बारे में Extreme Commerce के platform से लेकर आया हैं इस कोर्स की details में जाने से पहले या इस कोर्स में क्या क्या कवर किया जाएगा उनकी details में जाने से पहले मैं कुछ ब्रीफली अपने बारे में बता देता हूँ मेरा तालुक पिछले 10-12 सालों से IT-related fields रहा है मुखलिफ areas में काम किया है मेरा जो core area of focus है वो databases है, data analytics है, big data है लेकिन पिछले 4-5 सालों में मुझे ऐसे products पे काम करने का मौका मिला जो के AWS या Cloud Computing के उपर based थे कि यह बहुत बड़ी दुनिया है AWS तो इसमें जब आपको काम करने का मौका मिलता है तो आप multiple tools के उपर काम करते है, multiple areas of expertise आपके उपर develop हो जाती है तो पिछले 4-5 सालों में AWS पे काम करते हुए, फिर मैंने 2020 के शुरू में एक फैसला किया कि मैं कुछ AWS की certifications करूँगा तो इस सिल्सले में मैंने AWS की 2 certifications पास की और उन certifications को पास करने का मकसल AWS के बारे में सीखना और at the same time अपनी AWS की partnership जिसको मैं pursue कर रहा था उसकी requirements को complete करना था, तो आजकल वो requirements complete हो चुकी है और मैं आजकल अपनी AWS की partnership जो है उसकी business development के उपर काम कर रहा हूँ तो अब इस course की तरफ आते हैं, इस course में आपको बहुत ही basic level से start करवाया जाएगा ताकि आप cloud computing की basics build कर सकें लेकिन इसका यह मक्सद नहीं है कि आपको बिल्कुल basic सखाई जाएगी, basics build करके एक level playing field बना दी जाएगी ताकि जो भी लोग different type के background से आ रहे हैं Amazon Web Services की कुछ basics सीख सकें, कुछ terminologies होती हैं, कुछ specific, platform specific terminologies होती हैं, products के नाम होते हैं तो आगे जाके क्योंके बहुत regularly use होंगे उनको refer किया जाएगा तो इसलिए best है कि stage के उपर हम लोग सबकी basics build करते हैं उन basics को build करने के बाद इस course को आगे इस तरह से develop किया जाएगा कि आप लोगो special skills develop करने के लिए focus trainings दी जाएगी जो कि इस तरह की trainings होंगी जिनको आप relate कर सेकेंगे कल को जब आप real world काम करेंगे जाके आप किसी client का काम करेंगे जिस तरह का वो आपसे काम करवाना चाहरा होगा उस तरह कि हम आपको कुछ practical trainings देंगे इस course में काफी सारी labs होंगी आइडिया यह नहीं है कि मैं बैटके यह ही theoretically आपको screen के ऊपर कुछ चीज़ें दिखाता रहूँ तो आप मुझे extreme commerce के platform से contact कर सकते हैं मैं to the best of my abilities आपको help करने की कोशिश करूँगा लेकिन during the course मैं आपको ऐसे resources के बारे में भी बताऊँगा जहां से आजाके आप सीख सकते हैं आपको अगर कोई ऐसी चीज़ है जो कि हम लोगोंने course में directly address नहीं की आप course का कोई issue आ जाता है तो आप उसको जाके कहां से डूंड सकते हैं और resolve कर सकते हैं इस course की यह requirement नहीं है कि आप IT background से आ रहे हैं अगर आप IT background से आ रहे हैं तो आपको यकीन हम पाइदा होगा लेकर अगर आप non IT background से भी आ रहे हैं तो AWS की दुनिया इतनी बड़ी है कि उसमें ऐसे products भी है जो के सीखने relatively आसान है और उनकी काफी demand है तो customers को यह उनके जरूरी नहीं होता कि आप IT background के हैं और आपको बहुत सारा कुछ पता है IT से related तो अगर आप non IT background से भी आ रहे हैं तो आप चीज़ें सीख सकते हैं So let's start